मन्जिले रस्वा है खोया है रास्ता आये ले जाए इतनी सियत जाए ये मेरी जमानत है तु मेरी अमानत है मुझको इरादे दे कसमे देवा दे दे मेरी दुआओं के इशारों को सहार दे दिल को ठीकाने दे नए बहाने दे खौबों की बारिशों को मो संध्र पर माने दे अपने करम की करदाए तरदे घर भी तु निगाहे सुन रहा है ना तु रो रही हूं मैं यारा शुचिश्मिता शिक्दार हां मैं प्रॉपर कोच भी आर सी हूं है नमस्ते सबको भायों बहनों और मेरे बड़े सबको मेरे तरफ से नमस्ते और जो छोटे है तो मेरे तरफ से सबको प्यार है और इधर मैं आज फर्स टाइम मेरा ओडिशन चल रहा है इधर मैं आज ही ऑडिशन देने आए तो थोड़ा सा घब्रा ठोड़ा था लेकिन भगवान के क्रिपास से सब कुछ सही रहा तो कैसे तुम तुम क्या करते हैं मैं वैसे स्टूडेंट हूँ मैं ग्राजुएशन मैंने कंप्लीट की है और अभी गवन्मेंट जॉब की तयारी चल रही है दिन मैं सिंगिंग भी कर रही हूँ संगीत की दुनिया में कितना दिन साना हुआ मैं फाइब मन्स पहले संगीत के बहुत महिनित के जरूरत नहीं है अगर आप दिल से गाओ दिल से गाना गाओ दिल से गाना को रिस्पेक्ट करो आपको जैसे कि कोई डांसिंग करना चाहता है तो डांसर बन जाते हैं तो बनी बन बन पाते हैं वह लखी बात होती है और क्या बताओ अब लेकिन जो आपको अच्छा लगे वो अगर कोई दिल से करे चाहे वो गाना हो डांसिंग हो या फिर ड्रॉइंग भी हो जो भी हो अगर कोई दिल से उसको माने दिल से करना चाहे तो जरूर वो एक दिन सक्सेस होगा बहुत जादा मेरे पपा वो वो भी सिंगिंग करते थे लेकिन उनका कुछ वह था एक एक्सिडेंट के वज़े से उन्होंने सिंगिंग छोड़ दिया तिन मैं ऐसे पहले बच्पन में मैं डांसिंग सीखती थी लेकिन गाना कभी सीखा नहीं मैंने पहली दफाव मैं एक इदर से पापा ने देखा कि हां थोड़ा सा ठीक है तो फिर पापा के बड़े भाई हैं बड़े बपाब बोलती हूं तो उन्होंने कहा कि आपके बेटी को अभी तक लेके क्यों बैठे हो तो उनको लेकि आऊ मैं गाना सिखाऊंगा तो फाइब मांस पहले से मैं बड़े पापा के पास मैं गाना सीख रही थो उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया aص के वज़े epid मेरा संगीत के दुनिया में आना हुआ मैं मैं कभी सपने में सोची नहीं थी कि मैं सहिंगि करूंगी तो उनके सपोर्ट के वज़ए से मेरे फैमिली के सपोर्ट के वज़े से और भगवान की क्रिपास से हो गया है सारा गमा की दुनिया में क्या उम्मीद लेकर आया था